समीपस्थ डोंगरताल निवासी तथा सरपंच ने फर्जी जाति प्रमाण पत्र देकर खुद को बचाने के लिए फर्जी जाति वैलिडिटी बनाकर पेश किया तथा आदिवासी विकास विभाग में चल रही जाति पड़तालनी की फाइल बंद करने के लिए खुद का मृत्यु प्रमाण पत्र भी पेश किया। इस फर्जी सरपंच का नाम नितेश श्रीराम सुनावने बताया जाता है।
नितेश श्रीराम सोनवणे डोंगर तलाल निवासी है। यह 2018 में हुए सार्वत्रिक चुनाव में सरपंच पद के लिए अनुसूचित जाति के आरक्षित पद पर चुनाव लड़ा था। नियमानुसार जीत कर आने के बाद आरक्षित सीट पर जीते पदाधिकारियों को समिति के समक्ष जाति प्रमाण पत्र की जांच करवाना जरूरी होता है। अनुसूचित जनजाति के दस्तावेज की जांच का अधिकार जात पड़तालनी अधिकारी गिरीपेट nagpur को है। नितेश ने जाति प्रमाण पत्र उप विभागीय अधिकारी रामटेक से 5 दिसंबर 2018 को फर्जी कागजात देकर प्राप्त किया तथा अनुसूचित जनजाति में आने का दावा उक्त समिति को 26 फरवरी 2019 को किया। इस बीच समिति के पास उसकी पेशी होती रही। 18 जनवरी 2020 को समिति के ध्यान में आया कि उसके महसूली दस्तावेज में कुनबी माना लिखा था। उसके बाद से नितेश एक भी पेशी पर वहां नहीं गया। यह मामला चलते ही नितेश ने जाति प्रमाण पत्र चुनाव आयोग को पेश किया, जिस पर उप संचालक नितिन तायवड़े के दस्तखत है, जिसकी वजह से उसका अपात्रता का मामला हट गया। नितेश हाल ही में डोंगर तलाल के सरपंच पद पर कार्यरत है। इस बीच जांच समिति का मामला शुरू होने से नितेश ने फाइल बंद कराने हेतु उसके रिश्तेदार के जरिए खुद का ही मृत्यु प्रमाण पत्र पेश कर दिया, जिस पर उसकी मृत्यु की तारीख 5 अप्रैल 2021 है तथा 6 अप्रैल को मृत्यु की नोंदनी nagpur महानगर पालिका में की गई। उसके बाद उसके ही रिश्तेदारों के द्वारा फाइल बंद करने की अपील की गई। इस बीच 19 जुलाई 2021 को ग्राम पंचायत कार्यकारिणी की सभा लेने हेतु सदस्यों को नोटिस भेजा, जबकि उसकी मौत का प्रमाण पत्र 5 अप्रैल का है। बता दें कि यह मामला आदिवासी विद्यार्थी संगठन ने उठाया तथा कड़ी कार्रवाई की मांग की। ज्ञात रहे कि फर्जी जाति पड़ताल करने का बड़ा रैकेट होने की बात सामने आ रही है तथा हाल ही में उसने सभा भी ली थी। नितेश के खिलाफ फौजदारी मामला दर्ज करने की मांग आदिवासी विद्यार्थी संगठन तथा organisation for rights of tribal nagpur ने की है। BCN NEWS के लिए देवलापार से हरीश वैद की रिपोर्ट।